नमस्ते, मैं kumar utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक। आज मैं शुरू करने जा रहा हूं अंग महाजनपद। मैंने अभी तक जितनी पुस्तकें पढ़ी पढ़ा हूं उस सब के सब में अंग महाजनपद के साथ न्याय नहीं किया गया, और वह न्याय इसलिए नहीं किया गया कि हर एक पुस्तकों में, चाहे ग्रेजुएशन का पुस्तक हो, पोस्ट ग्रेजुएशन का पुस्तक हो, सभी में दो चार पांच लाइन, मैक्सिमम पांच लाइन से ज्यादा आपको नहीं मिलेगा। चाहे कितनी भी स्टैंडर्ड पुस्तक है। सोलह महाजनपद में अंग महाजनपद को विशेष स्थान नहीं दिया गया, जबकि आज मैं आपको प्रमाणित कर दूंगा कि अंग महाजनपद के बिना देश की चर्चाएं भी कम पड़ जाती है, क्योंकि यह ऐसा महाजनपद था कि एक देश में नहीं बल्कि अनेक देशों में इसकी उपनिवेश और संस्कृति थी। इसमें हमारे विद्वज्जनों और शोधकर्ताओं को मैं आमंत्रित करूंगा कि इस पर शोध किया जाए और सरकार का भी ध्यान इस तरफ दिया जाए। मैं आपको बता रहा हूं, दो ही ऐसे आपको अंग महाजनपद, एक दूसरा है चोल साम्राज्य, चोल गणराज्य, जो यह चोल राजा जो थे और अंग चोल राजा से भी पूर्व में, बहुत पूर्व में अंग महाजनपद हुए थे, जो विदेशों में विशेष करके दक्षिण पूर्व एशिया की जितनी भी सुवर्ण भूमि है वह सबके सब, जिसकी एक लंबी फेहरिस्त है, और वहां पर इन लोगों ने व्यापार ही नहीं किया, वहां जाकर के इन लोगों ने संस्कृति को, अपनी संस्कृति को वहां पर परोसा और लोग आज भी उसको याद किए हुए हैं। और उसका चित्रकला से लेकर के लेखन कला, खान पान, रहन सहन, उठन बैठन, सब चीजों में उसके उसको अपना लिए हैं। मैं यह कहना चाह रहा हूं, यह जो अपनत्व का भाव था, आखिर क्यों सरकार इतना उदासीन है कि इस पर कार्य नहीं कर रही है। जब किसी भी पंछी का अगर पर काट दिया जाए तो उसकी कलाबाजी क्या होगी। उसी तरह से अगर हमारी संस्कृति नहीं बढ़ेगी तो संस्कृति का जो प्रभाव था प्राचीन कालों में, विशेष करके अंग महाजनपद में, उस पर विशेष कार्य होनी चाहिए था।
और आप जानते हैं कि प्राचीन काल से आज तक जितने भी कार्य हुए हैं साहित्य में, संस्कृति में, सांस्कृतिक विरासत में, वो सब के सब राजाश्रय मिले हैं। जो राजा इस पर काम किए हैं वह बहुत ही आज भी वह जीवंत है और वह जीवंतता जो है हम लोगों की एक पहचान है, हम लोगों की एक संस्कृति है। उस पर मैं आपको बता रहा हूं कि जितने भी राजाश्रय प्राप्त जो महान विद्वान हुए वह सब के सब कहीं न कहीं राजा के राजाश्रय के परिणाम स्वरूप ही हो सके। तो अंग महाजनपद ने केवल और केवल वहां की संस्कृति को नहीं प्रभावित किया दक्षिण पूर्व एशिया को, बल्कि वहां पर उपनिवेश स्थापित किया और संस्कृति की स्थापना चहुमुखी दिशाओं से किया, जिसमें दक्षिण पूर्व एशिया की सुवर्ण भूमि है, परला हिंद है, यानी मलय और इन, मलय है, अब इंडोनेशिया है। इंडोनेशिया जो आज कही जाती है वह Java, Sumatra, Borneo, Madura, Celebes, Bali, Lombok, Timor, Malaya प्रायद्वीप, मोलक्स, न्यू गिनी का पश्चिमी भाग, श्याम, श्याम जो आजकल थाईलैंड कहला रहे हैं, श्याम, वियतनाम, कंबोडिया में चंपा की उपनिवेश और संस्कृति की स्थापना हुई और वह जो हुई है अंग महाजनपद के द्वारा, और उसके बाद में बाद में चोल साम्राज्य के द्वारा भी काफी किए गए। मैं आपको बता रहा हूं यहाँ के इतिहास के बारे में। अंग्रेज इतिहासकार जो है रॉबर्ट मॉन्टगोमरी मार्टिन कहते हैं कि Bhagalpur में जहां भी आप खड़े हो जाएं वहां एक इतिहास होता है। एक एक ढेले, मिट्टी का जो ढेला है उसको उठाए तो इतिहास का ढेला होता है, और जहां फेंक देते हैं वहां एक इतिहास गड़ा होता है। मीन्स या हम लोग नहीं कहते हैं, यहाँ के इतिहास नहीं कार कहते हैं, बल्कि महान इतिहासकार, अंग्रेजी इतिहासकार रॉबर्ट मॉन्टगोमरी मार्टिन यह बात कहते हैं। तो इससे तो और भी हम लोगों को इस पर शोध करना चाहिए और हम लोगों को आगे आना चाहिए कि अंग महाजनपद का क्या सांस्कृतिक योगदान, आर्थिक योगदान और अन्य योगदान क्या-क्या है, उस पर हम लोगों को विचार करनी चाहिए।
यह वह भूमि है, मैं आपको एक बात कहना चाह रहा हूं, यह वह भूमि है जो पुरुषार्थ की संस्कृति है, पुरुषार्थ की संस्कृति है, क्योंकि एक छोटे से जनपद, महाजनपद, और वह आपको दक्षिण पूर्व एशिया की एक नहीं सैकड़ों आपको जो द्वीप थे उस पर इनका वर्चस्व रहा और वह वर्चस्व प्रेम का वर्चस्व रहा, आर्थिक वर्चस्व रहा, सांस्कृतिक वर्चस्व रहा। या डंडा और लाठी और बंदूक के बल पर नहीं, बल्कि प्रेम और सांस्कृतिक योगदान के चलते वो लोग वहां पर हम लोगों से संबंध रखे और वहां जाकर के यहाँ के लोग बसे। जो यहाँ के अंग, बंग, पुंडरू, ये सब के लोग जो हैं, यहाँ के लोग वहां जाकर के बसे। अभी हाल में ही हमारे परम आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी गए थे, तो वहां के 300 से अधिक द्वीपों के जो लोग थे, राष्ट्राध्यक्ष थे, चाहे वह प्रधानमंत्री हो चाहे राष्ट्रपति हो, उन उन लोगों ने काफी वार्म वेलकम ही नहीं किया। कई प्रधानमंत्री, कई राष्ट्राध्यक्ष तो पैर छू करके मोदी जी को प्रणाम की। तो यह तो एक बहुत बड़ी पहचान है कि वह कहीं न कहीं परोक्ष और अपरोक्ष रूप से हमारे Anga Mahajanapada के लोग हैं या इस Anga Mahajanapada से प्रभावित ये लोग हैं, जो आज भी वह लोग भूले नहीं है। भले हम लोग उनको भूल गए हों और उसको हम लोगों को भूलना नहीं है, आगे बढ़ाना है। तो यह पुरुषार्थ की संस्कृति है। और दूसरी बात है वैदिक और वैदिक और देव, जिसको हम लोग वैदिक और देव अथवा व्रात और असुर संस्कृति का समागम संगम है। समागम मीन्स संगम है। आप इस पर मैं बहुत विचार रखूंगा, जो आगे बताऊंगा कि किस तरह से आपको देव और असुर के बीच समुद्र मंथन होता है और मंदार पर्वत जो पहाड़ी है, पर्वत है, वह पर्वत से समुद्र मंथन किया जाता है और उससे जो प्राप्त होती है चीजें, वह एक चीजें नहीं है, अनेक चीजें हैं और वह जो है बहुत बहुमूल्य है और वह सारी बहुमूल्य चीजों को विश्व को दान कर दिया। इसलिए विश्व स्तरीय दान भूमि है और यह विश्व स्तरीय दान भूमि को हम लोग क्यों भूल गए। और मैं यह कहता हूं वही दान भूमि जो है आपको कर्ण जो राजा कर्ण थे वह दान के रूप में प्रत्येक दिन सवा मन सोना दान करते थे। वह दान की संस्कृति जो है सो राजा कर्ण, जिसको अंगराज कर्ण कहा जाता है, वहां तक आई है। यहाँ पर वासुपूज्य की पंच कल्याण भूमि है। विश्व का प्रथम विश्व का प्रथम हाथी विशेषज्ञ पालकाप्य मुनि के ज्ञान धरोहर का स्थल है। अधिरथ और अंगराज कर्ण की भूमि है। कौशल्या की छोटी बहन वर्षिणी एवं बेटी शांता का ससुराल है। अशोक की मां शुभद्रांगी का नैहर है। बिहुला बिस, बिस, बिसहरी की कथा केंद्र है। मनसा की नगरी है। अप्सरा का कीरा स्थल है और मंजूषा कला का स्रोत स्थल है, जो विश्व स्तरीय कला में से एक कला आती है। तो आज इस पर हम विशद चर्चा करेंगे और इस विशद चर्चा से बहुत सारी चीजें आप लोग नहीं जानते हैं उसको आप जान पाएंगे। विशेष करके bpsc, upsc, नेट, जेआरएफ के जो बच्चे हैं वह इन आ, उन लोगों के लिए बहुत महा उपयोगी है। मैं आपको बता रहा हूं, अंग क्षेत्र पढ़ा रहा हूं। अंग क्षेत्र कहां से कहां तक फैला हुआ, इस नक्शे में आप देख रहे हैं। यह मगध है जिसकी राजधानी राजगृह है, और यह अंग है जिसकी राजधानी चंपा है। इधर पुंडरू है, इधर वंग है, वंग बंगाल का क्षेत्र है। तो यह मगध के क्षेत्र से लेकर के और बहुत समय तक तो मगध भी अंग के अंतर्गत रहा है। तो इतने आप बड़ा जो क्षेत्र आप देख रहे हैं, यह क्षेत्र जो है अंग का। अंग प्राचीन भारत में लौह युग में इंडो आर्य थे और वंग तक इसका फैलाव था। वंग यहाँ है, आप देख रहे हैं, वंग जो है सो उसका फैलाव आप देख रहे हैं, बहुत दूर तक इसका फैलाव है, ये देख रहे हैं। मैं आपको डिमार्केट करना चाह रहा हूं, यहाँ से आप देखेंगे तो यह लगभग ये क्षेत्र जो है यहाँ से यहाँ तक का यह जो क्षेत्र है यह आपको अंग का क्षेत्र है। तो यह, यह लौह युग में, भारत के लौह युग में इंडो आर्य थे और वंग तक, बंगाल जिसको कहते हैं, तक फैला था। सोलह जनपदों में से एक था, लेकिन यह सोलह जनपद जितने भी सोलह जनपद थे उसमें यह जो आपका क्षेत्र था अंग क्षेत्र, वह धार्मिक प्रदेश के रूप में माना जाता था और जितने भी इसके राजा थे वह सबके सब धार्मिक संचेतना के सजनक थे। वह जो थे आपको धार्मिक संचेतना वाले थे, धार्मिकता इसमें कूट कूट के भरी थी, जो आप महाभारत, रामायण, महाभारत और अन्य स्रोतों से आपको जानकारी मिलेगी। आज उस पर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। महाभारत के साक्ष्यों के आधार पर या जो है आधुनिक Bhagalpur और या जो है Munger जिले का क्षेत्र है। आज भले ही Munger से कई जिले बने हैं, आप जानते हैं, लेकिन प्राचीन Munger से आप जान रहे हैं कि शेखपुरा, लखीसराय वगैरह बने हैं। आपको Bhagalpur से भी कई जिले बने हैं। तो यह जो है Bhagalpur उस समय का बहुत बड़ा क्षेत्र था। Munger कई जिलों से बना हुआ था। तो यह Bhagalpur Munger जिले का क्षेत्र से लेकर के बंगाल क्षेत्र तक था। चंपा नदी इसकी पश्चिमी भाग में थी और आपको जो मगध का मगध का बाउंड्री था और पूरब में राजमहल, या जो राजमहल की पहाड़ी है जो अभी बहुत सारे भाग आपको Bhagalpur और बांका में है, लेकिन कुछ अधिकतर भाग जो है झारखंड में चला गया है, लेकिन पहले इसी में था। एफ ई पार्गिटर जो थे वह बड़े विद्वान थे। उन्होंने आधुनिक Bhagalpur और Munger जिले का क्षेत्र से लेकर के इसका विस्तार कोशी तक एवं पूर्णिया के पश्चिम भाग की सीमा तक में इन्होंने रेखांकित किया है। सोमदेव कृत जो कथा सरित सागर है या जो बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है, ग्यारहवीं सदी में अंग के शहर वी वीटंगपुर विटंगपुर समुद्र के किनारे बंगाल की खाड़ी में बसा था, या जो है बंगाल की खाड़ी में बसा था। तो यह एक बहुत महत्वपूर्ण यह आपका जगह है और यहाँ से आपको स्पष्ट हो जाता है कि यह व्यापार का एक बहुत बड़ा क्षेत्र था बंगाल की खाड़ी में। और इसको आप ध्यान रखेंगे, वीटंगपुर जो था यह व्यापार का बहुत बड़ा एक अड्डा था, क्षेत्र था। शक्ति संगम तंत्र के अनुसार हम देवघर से लेकर के भुवनेश्वर तक इसका हम चर्चा कर सकते हैं। देवघर से भुवनेश्वर तक की चर्चा करते हैं कि यहाँ तक इसका फैलाव था। यहाँ नदियां जो थी काफी अच्छी अच्छी नदियां थी, काफी उपजाऊ नदियां थी। चानन नदी के तीन भाग में से एक पर चंपा नदी जुड़ी हुई थी, बरुआ नदी है, कोशी नदी है, महानंदा नदी है। ये सब नदियां अंग क्षेत्र की नदियां हैं और यहाँ की मिट्टी काफी मुलायम है, जो आपको आ, कई आ, पुस्तकों के अनुसार यहाँ की मिट्टी काफी मुलायम थी, जिससे फस, फसल जो थे विभिन्न प्रकार के होते थे और काफी उपजाऊ होते थे। मैं यह कहना चाहता हूँ, यह राजधानी इनका कहाँ था इस पर आपको बता रहे हैं, इसका नाम आ, नाम क्या था उस पर भी मैं आपको चर्चा करना चाहता हूँ। चंपा इसकी राजधानी था, जिसको चंपा नगर कहते हैं, चंपा कहते हैं, चंपा नगरी कहते हैं, Champapuri कहते हैं। पुराण के अनुसार यह इसका नाम था Malini था। इसको काला चंपा भी कहा जाता था। जातक ग्रंथ में चर्चा है। कर्णग्रह कर्ण गढ़ जो है यह महाभारत काल में इसकी चर्चाएं हैं। और यह जो चंपा है एक बंदरगाह था, लेकिन यह बंदरगाह समुद्रिक नहीं था, बल्कि यह जो था आपको नदी बंदरगाह था, जहां से व्यापार जो है खूब फला फूला था। राजधानी चंपा गंगा और चंपा नदी के संगम पर अवस्थित था। यह चारों तरफ से किलेबंद शहर था। आज भी Bhagalpur के एक मोहल्ले का नाम जो है या जो है चंपा नगर रखा गया है। तो आज भी यह कंटिन्यूड है, इसका मतलब है कि यह बहुत बहुत बड़ी बात है। <clears throat> मैं मैं आपको बतलाना चाह रहा हूं कि यह जो इसके वास्तुकार कौन थे, तो इसके वास्तुकार जो थे महागोविंद थे। महागोविंद जो थे वह राजगृह के निर्माणकर्ता भी थे। तो राजगृह का जो निर्माणकर्ता महागोविंद वास्तुकार थे, वही यहाँ के भी वास्तुकार थे और वह बहुत सुंदर नगरी का निर्माण किया था। मैं आपको बता रहा हूं आखिर अंग एवं अंग और उसकी रा, राजधानी चंपा का नामकरण कैसे हुआ, क्यों हुआ, किस कारण इसका नाम जो है यह दिया गया, तो उस पर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे कि इसका नामकरण किस संदर्भ में इसका किया गया है। मैं उस पर आपका विस्तार से बताने जा रहा हूं। बौद्ध ग्रंथ के अनुसार यहाँ के जो शासक थे आ, उसके अंग जो है काफी सुंदर होते थे। तो सुंदरता के कारण इसको जो है इसके अंग सुंदर थे, इसलिए इसको अंग कहा गया। महाभारत और पौराणिक साहित्य के अनुसार बलि, जिसको बाली भी कहीं कहीं चर्चा है, उनको कोई संतान नहीं थी। ऋषि दीर्घतमस से पुत्र प्राप्ति हेतु आशीर्वाद देने का अनुरोध किया था। ऋषि ने बलि की पत्नी जो थी सुदेशना थी, उससे नियोग प्रथा के माध्यम से पांच पुत्रों को जन्म दिया था और वह पांच पुत्रों में से एक अंग थे जिनके नाम पर यह Anga Mahajanapada है, जो अंग के संस्थापक भी कहे जाते हैं। दूसरा वंग है जो बंगाल में है, कलिंग जो है आपको उड़ीसा जो कहा जाता है, पुंडरू है और सुमहा यह है। तो पांच बच्चे के नाम पर ही इनका नामकरण हुआ, जिसमें अंग जो है जिसके बारे में अभी हम चर्चा कर रहे हैं। मत्स्य पुराण, जो मत्स्य पुराण यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं मत्स्य पुराण है, मत्स्य पुराण और यहाँ पर महाभारत है। महाभारत पुस्तक के अनुसार महा यह जो है महाभा महाभारत के अनुसार बलि के पांच पुत्रों में से अंग के नाम से इसका नाम अंग पड़ा है। कर्ण एवं भानुमति जो इनकी पत्नी थी, वह चंपा नगर नामकरण किया। चंपा इसीलिए क्योंकि यहाँ चंपा के बाग थे और काफी पुष्पित और पुष्पित थे और सुगंधित थे, लेकिन यहाँ दानवों का बड़ा आक्रमण हो रहा था और उस उससे लड़ करके इसको कृषि योग्य भूमि बनाए और इसीलिए इसके बाद से लोग बसने लगे फिर से, क्योंकि काफी घनघोर जंगल इस क्षेत्र में थे। रामायण के अनुसार भगवान शिव ने कामदेव को क्रोधाग्नि से भस्म कर दिया था, जिससे उनके अंग यहाँ पड़े थे, तो इसका नामकरण अंग पड़ा था। तो कई धार्मिक ग्रंथों से कई बातें आती है, लेकिन सभी से अंग के नामकरण पर सब लोग एकजुट हो जाते हैं कि चाहे आपको कामदेव के अंग के गिरने से अंग रखा गया हो या अंग राजकुमार के नाम पर, राजा के नाम पर अंग रखा गया हो, लेकिन इसका अंग नाम एक ही है और सभी विद्वत जनों और विभिन्न पुस्तकों से एक ही नाम आती है, इसलिए इसमें नामकरण में सभी एक मत है। चलिए मैं आगे आपको बतलाने बतलाना चाह रहा हूं कि यह जो है अंग महाजनपद के व्यापारी गण कौन कौन थे और उनका क्या योगदान रहा है, क्योंकि अंग जनपद का सबसे बड़ा अगर महत्वपूर्ण है सांस्कृतिक योगदान के साथ साथ इसका सबसे बड़ा योगदान है तो आर्थिक है, क्योंकि आर्थिक इसकी जो व्यवस्था थी उससे काफी प्रभावित हुई थी खास करके दक्षिण पूर्व एशिया के देश। मैं आपको बता रहा हूं अंग महाजनपद के व्यापारी गण में महाजनक थे जिन्हें 500 नाविकों को लेकर के यह व्यापार करने चलते थे। एक बार जब यह जा रहे थे 500 नाविकों के समूह के साथ, तो वहीं पर यह किना आपको मणिमाला नाम की राजकुमारी से भेंट होती है। उसमें काफी गूढ़ दार्शनिक वार्तालाप होती है और राजकुमारी मणिमाला को वह इतना बढ़िया से उद्बोधित और संबोधित करते हैं और समझाते हैं कि वह नम्रता पूर्वक उनकी बातों को सुनती जा रही थी। मैं आपको बता रहे हैं महाजनक तो थे ही, सातवीं आठवीं शताब्दी में आपको बाला लखिंदर जी थे, वो भी बहुत महत्वपूर्ण थे। आप देख रहे हैं बाला लखिंदर जी काफी महत्वपूर्ण थे, जिन्हें सात जहाज और सात गोदाम था। सोन कोटिविस और चांद सौदागर भी बहुत बड़े आपको व्यापारी गण थे। मैं आपको यह कहना चाह रहा हूं, इसके अलावे और भी अन्य कई हैं, लेकिन प्रमुख के बारे में पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने आपको इनकी चर्चा किया है। अंग जनपद की जो हम अगर ऐतिहासिक चर्चा करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यह अथर्ववेद है। तो सबसे पहला उत्तर वैदिक काल में अथर्ववेद या वेद का चौथा है भाग है, ठीक है ना, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो अथर्ववेद में इसकी आपको चर्चा है। जबकि मैं आपको थोड़ी सी हल्का चर्चा करना चाह रहा हूं कि ऋग्वेद का प्रथम ब्राह्मण है, ब्राह्मण जाति से नहीं, ब्राह्मण ग्रंथ से है, ब्राह्मण ऋषियों के द्वारा जो लिखे गए थे उनको ब्राह्मण ग्रंथ कहा जाता है और ऐतरेय ब्राह्मण थे। तो ऐतरेय ब्राह्मण में भी चर्चा है, लेकिन आ, सभी विद्वान एकमत है कि अथर्ववेद में है, आ, इसलिए मैं अथर्ववेद की ही चर्चा कर रहा हूं। लेकिन संभवतः यह ऋग्वेद में भी आ, इनकी आ, ये लोग रहे होंगे ऋग्वैदिक काल में। चलिए, लेकिन आपको कंपटीशन में डायरेक्ट प्रश्न पूछे जाएंगे, इसलिए अथर्ववेद ही दीजिएगा। मैं आपको बता रहा हूं, गैर आर्य जाति और बौद्ध ग्रंथों के अनुसार यहाँ के जो शासक के अंग काफी सुंदर होते थे, इसलिए आपको मैंने बताया है अंग नामकरण भी हुआ था। और ये लोग सुजाति थे। सुजाति का मतलब होता है अच्छे वंश वाले, और व्रात होते हैं बुरे वंश वाले। तो यह सुजाति थे, अच्छे वंश वाले थे, और यह इसका प्रयोग महाभारत काल में हुआ है। Anga Mahajanapada का प्रथम उल्लेख बौद्ध ग्रंथ में किस ग्रंथ में हुआ था? तो ये भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अंगुत्तर निकाय में जो बुद्ध पूर्व गणना है, अंगुत्तर निकाय में इसकी चर्चा है। और जैन ग्रंथ में सबसे पहला चर्चा जो है भगवती सूत्र, जिसको हम भगवती सूत्र भी कहते हैं, उसका एक और नाम है जो आप लोग ध्यान रखिएगा, वह है व्याख्या प्रज्ञप्ति, संस्कृत में है। और यह जो है इसको ध्यान में रखिएगा क्योंकि पूछे जाएंगे बौद्ध ग्रंथ में अंग की चर्चा किस ग्रंथ में आई है, तो अंगुत्तर निकाय में। और जैन ग्रंथ में किस में आई है, तो भगवती सूत्र में। और आपका सर्वप्रथम उल्लेख किस में है, तो अथर्ववेद में। तो यह तीन प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं हर एक परीक्षाओं में, विशेष करके upsc, bpsc, नेट जेआरएफ में, तो इसको ध्यान रखिएगा। प्रज्ञापना सूत्र में भी अंग जो महाजनपद है उसकी विस्तार में चर्चा है। मैं आपको बता रहा हूं अंग जनपद के प्रमुख शहर, मैं आपको बता रहा हूं अंग जनपद के प्रमुख शहर में आपको मैंने पहले ही चर्चा कर दिया है कि चंपा तो है ही, उसके बाद भदिया है। भदिया की बहुत चर्चाएं आएंगी जिसकी हम और भी आगे चर्चा करेंगे। भदिया है, भदरिया है, भद्रिका है संस्कृत में कहा जाता है। पुराना Bhagalpur में आता था, आजकल वह बांका जिला में आता है। असपुर अश्वपुर कहा जाता है संस्कृत में, और आसन है। तो यह जो है प्रमुख आपको शहर है, प्रमुख नगर है। आपको Anga Mahajanapada को ध्यान रखिए, खास करके भदिया का, जिसको भदरिया भी कहते हैं, इसकी बहुत चर्चा है, बहुत जगह इसकी आपका उल्लेख किया गया है, इस पर हम आगे चर्चा और करेंगे। अंग महाजनपद में भगवान बुद्ध और महावीर कितने बार आए और वह कितने बार आए, इसकी चर्चा होना बहुत जरूरी है। भगवान महावीर अंग प्रदेश में तीन वर्षावास ठहरे थे और उसमें एक नाथ नगर जो Bhagalpur के जिले में ही है, Bhagalpur के पास ही है, वहां नाथ नगर में यह बिताए थे। भगवान एक्चुअली महावीर या बौद्ध जो बुद्ध थे, बौद्ध धर्मावलंबी बुद्ध थे, वह बुद्ध भगवान बुद्ध या दोनों आदमी वर्षा काल में तीन महीने ये लोग कहीं जाते नहीं थे, क्योंकि उस समय काफी वर्षाएं होती थी, घनघोर जंगल थे और उसमें आपको बहुत दिक्कत होती थी। इसलिए ये लोग एक जगह रुक करके और आपको अपने विद्यार्थियों के, अपने शिष्यों के साथ विभिन्न तरह के आपको धार्मिक वैचारिक वार्तालाप करते थे। तो यह वर्षावास तीन बिताए थे। भगवान बुद्ध दो बार बिताए थे, दो वर्षावास बिताए थे और दो बार आए थे। एक चंपा नगरी में आए थे और चंपा नगरी के जो उस समय के शासक थे वह शोण दंड थे। आपको मैं बता दे रहा हूं, शोण दंड थे, बिंबिसार के समकालीन थे, जहां गरगड़ा पुष्करणी तालाब के किनारे बुद्ध के साथ 500 शिष्य आए थे और जिसमें उनके जो परम शिष्य थे सारिपुत्र, जो दस उत्तर सूत्र का प्रवचन दिया था। यह जो बात है यह बहुत महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान में रखिएगा। दस उत्तर सूत्र का प्रवचन सारिपुत्र दिए थे और सारिपुत्र जो थे इनके शिष्य थे। भदिया, भदरिया जिसकी हम बार बार चर्चा करते हैं, भद्रिका या भदिया ग्राम, जहां नगरीय सभ्यता का पूरा तत्व स्थल है। चतुर्थ शताब्दी के अंत में फाहियान यहां तक कह दिए कि यहाँ कई बौद्ध मंदिर थे, मठ थे। मैं यह बात एक कहना चाह रहा हूं, जिस तरह से हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खोज हुई थी, उसी तरह से Anga Mahajanapada की बहुत बड़ी आर्कियोलॉजिकल साइट है भदिया में आर्कियोलॉजिकल साइट है और वह उसकी खुदाई और उसका अन्वेषण होना चाहिए। Anga Mahajanapada की आपको एक दो नहीं सैकड़ों स्थल ऐसे हैं जहां पर अभी तक कोई अन्वेषण नहीं हो रहा है, कोई खुदाई नहीं हो रही है। अगर उसमें खुदाई होगी तो स्वाभाविक है बहुत बड़ी नगरी और बहुत अच्छी चीजें हम लोगों को आएगी जिससे हम लोग का ज्ञानवर्धन होगा। मैं आपको एक बात कहना चाह रहा हूं कि साहित्यिक अवदान क्या है। आप जानते हैं कि उस समय आपको यह एक बहुत बड़ी बात है कि आपको साहित्य जो रचना हुई थी वह सभी साहित्य वह जमींदोज कर दिए गए या जला दिए गए बाद के शासकों के द्वारा, क्योंकि हमारे देश में बहुत सारे जो है बाहरी शासक आए और वह शासक या तो जमींदोज कर दिया या तो उसको आपको खत्म कर दिया, जला दिया। तो मैं यह कहता हूं वह बचा नहीं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि अगर अन्वेषण हो तो बहुत सारी पुस्तकें की बातें आएगी, लेकिन एक एक ही पुस्तक सब पर भारी है, वह है साहित्यिक अवदान जो है विश्व का प्रथम, विश्व का प्रथम। आज वेटनरी साइंस की हम बात करते हैं, बहुत सारे विश्व के लेखक इस क्षेत्रों में आ गए हैं, लेकिन विश्व का प्रथम हस्तायुर्वेद वह पालकाप्य मुनि थे जिन्होंने रचना की थी। हाथी की सारी सामग्री, उसके बीमारी, उसके विकास, सभी के बारे में काफी विस्तार से चर्चा किया गया है। और उस समय आपको बता देते हैं कि वह पूरे विश्व में आपको विशेष करके हाथी आपको उस क्षेत्रों में सबसे अधिक पाया जाता था। और यह जो है, जो आपको या अब तो झारखंड बट गया है, लेकिन वह जो अंग का जो क्षेत्र था वहां पर हाथी की प्रमुखता थी और सफेद हाथी पाए जाते थे। उसके बगल में ही आपको वंग से सटे हुए अब जो आज हम लोग म्यांमार कहते हैं, म्यांमार के आसपास और बंगाल के जस्ट नजदीक जो अंग का प्रदेश भी था और वह जो है पेगू है, जहां हाथी की काफी जमावड़ा भी थी। बाद के मध्यकालीन भारत में, और वहां से विजयनगर के राजा जो है वहां से हाथी मंगवाते थे। तो यह जो मैं आपको कृष्णदेव राय जो बहुत बड़े शासक हुए वह मंगवाते थे पेगू से, आज उसका नामकरण नवीन नामकरण आ गया है। तो आप देख रहे हैं हस्तायुर्वेद जो है पहली रचना हाथी के विषय में और उसके विकास के बारे, उसकी बीमारी के बारे में पहली विश्व में यह रचना आई थी और वह आ, आपको आ, अंग आ, के आ, आपको राज्य में यह निर्माण हुआ था। आप कहेंगे कि सर यह कैसे आप कहते हैं यह बात, तो मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि पालकाप्य मुनि जो थे वह हाथी, सफेद हाथी और हाथी के विशेषज्ञ थे और चंपा निवासी थे। जो यहाँ पर मैंने इसकी चर्चा कर दिया है, वह चंपा निवासी थे। और यह जो है रोमपाद, जो राजा अंग के राजा रोमपाद, जिसको लोमपाद भी कहा जाता है, और यह रामायण कालीन अयोध्या के राजा दशरथ के साढ़ू भी थे, क्योंकि कौशल्या की छोटी बहन से इनकी शादी हुई थी। तो आप यह रोमपाद जो है, जो किसी किसी पुस्तकों में भी लोमपाद भी कहा जाता है, और वह जो है सो उनके समकालीन थे और उन्होंने राजाश्रय दिया था। और यह जो है कई पुस्तकों से इस बात की आपको संपुष्टि होती है, जिसमें चंद वरदाई द्वारा लिखित पृथ्वीराज रासो एवं A N N L Day की जो notes on ancient Anga of district of Bhagalpur में यह चर्चा है। तो आप यह समझे चंपा निवासी यह आपको हाथी विशेषज्ञ पालकाप्य मुनि थे और इसलिए यहाँ पर हाथियों का संवर्धन काफी हुआ था और या व्यापार में भी काफी आपको अग्रज की भूमिका निभाया, क्योंकि हाथी के दांत से कई तरह के आभूषण ही नहीं बनाए जाते थे, बल्कि आपको इसकी सजावट में भी उपयोग होता था। तो विदेश में आपको यह रोम तक, मिस्र तक और दक्षिण पूर्व एशिया की तो लगातार यहाँ जाती थी, यह था।
मैं आपको बता रहा हूं आखिर अंग महाजनपद की सांस्कृतिक विशेषता, सांस्कृतिक विशेषता तो हर बहुत सारे अम, अम, राजा के भी रहे हैं, डायनेस्टी के रहे हैं, राजवंश के रहे हैं, लेकिन यह सांस्कृतिक विशेषता जिसके सांस्कृतिक प्रभुत्व प्रभुत्व आपको कहाँ कहाँ रहा, किस किन किन देशों में रहा और क्यों रहा, तो मैं आपको बता रहा हूं और उसकी प्रमाणिकता क्या है। लोग पूछेंगे आप कह रहे हैं सर की श्याम और जिसको थाईलैंड आजकल कह रहे हैं, तो मैं आपको बता रहा हूं प्रत्यक्षम की प्रमाणम एक नहीं है, अनेक है और कई पुस्तकें हैं, कई मंदिर में इसकी चित्रांकन है और कई खान पान रहन सहन एक एक चीजों में इसकी चर्चाएं हैं। आइए मैं बता रहा हूं, श्याम जिसको थाईलैंड कहा जाता है, साम्राज्य में अंग के मंदार पर्वत के चित्र मिलते हैं। तो मंदार पर्वत जो है, जो अंग की सबसे बड़ी धरोहर है और यह देव और असुर का मिलन बिंदु है, जहां एक जगह सभी देव और असुर मिलते हैं और अपना शक्ति प्रदर्शन करते हैं और उसे समुद्र मंथन से जो प्राप्त होती है सभी के सभी यह अंगवासी दान कर देते हैं। केवल एक चीज रखते हैं जिसकी आगे मैं चर्चा करूंगी, वह क्या एक चीज रखते हैं और सबको सब विश्व जनमत को दान कर देते हैं। महाचंपा का नाम जो है, चंपा का नाम कहीं महाचंपा है जो चीन में भी है, जो वियतनाम में भी है। आपका इससे प्रमाणित होता है कि क्यों मेरे नाम का लोग उपयोग करेंगे। और चीन जैसे देश, वियतनाम जैसे देश, कश्मीर में भी चंपा है, कश्मीर में भी चंपा है। दक्षिण पूर्व एशिया में चंपा को तो अंग द्वीप कहा जाता है, आज भी उसको अंग द्वीप कहा जाता है, जिसकी हम यहाँ पर चर्चा कर दी है। और यहाँ मैंने कई बार कहा है, अंग, बंग, कलिंग के ज्यादा लोग यहाँ पर आज भी बसे हैं। मैं आपको बता रहा हूं, अंकोर अंकोर वट, जिसको अंकोर वाट भी कहते हैं, अंकोर वाट का पूर्व नाम था अंगकोर वाट। अंगकोर मीन्स अंग जो क्षेत्र है, अंग जो आपको महाजनपद है, उसके नाम पर यह है अंगकोर वट है, जो कंबोडिया में है। और वहां पर कंबोडिया का यह जो मंदिर है बहुत विश्व विश्रुत है। और यह आपको बता देते हैं मंदराचल आकार की यह यहाँ पर मंदिर है, मूर्ति भी मंदराचल की है। तो आप क्या इसे नहीं प्रमाणित होता है कि अंग की सांस्कृतिक प्रभुत्व से या प्रभावित हुआ हो? अयोध्या, आप कहते हैं कि अयोध्या यूपी में है, लेकिन थाईलैंड में जो श्याम कहलाता था उस समय, वहां भी अयोध्या है। तो यह जो है यह बहुत बड़ी बात है और इसलिए अंग का और अयोध्या से केवल संबंध ही नहीं, काफी प्रगाढ़ रिलेशन था। केवल आपको राजा दशरथ के काल में ही नहीं, राजा दशरथ के पूर्व उनके पिता के काल में भी और बाद के कालों में भी काफी सामंजस्य रहा है, काफी हृदय से एक दूसरे काफी स्वागत करते थे। इसीलिए यह जो है अंग, कई इतिहासकार तो यह कहते हैं अंग और अयोध्या में कोई अंतर ही नहीं था। तो यह जो है सो सही में, क्योंकि दोनों में अन्योन्याश्रय संबंध था। मैं आपको बता रहा हूं अंग महाजनपद की धार्मिक एवं ज्ञान की विशेष विशिष्टता क्या थी। अब आप देखेंगे कि इसकी जो मैंने आपको कई बार चर्चा किया है कि इसकी जो विशेषताएं हैं वह रियली में विशेष विशेषताएं हैं, जो मैंने शुरू में ही चर्चा किया था कि देव, जो वैदिक हम लोग कहते हैं, देव और व्रात, व्रात मीन्स असुर संस्कृति का समागम संगम स्थल है और यहीं पर समुद्र मंथन मंदार पर्वत से होता है और उससे जो उत्पन्न वस्तुएं हैं वह सभी विश्व को दान कर देते हैं। इसीलिए मैंने शुरू में भी कहा था कि यह अंग प्रदेश दान प्रदेश है, दान भूमि है और जिसका बाद के कालों में कर्ण के काल में भी आप देखते हैं सवा मन सोना प्रत्येक दिन दान करना, यह पूरे इतिहास में आपको नहीं मिलेगा। विश्व इतिहास की भी बात करेंगे तो नहीं मिलेगा। मैं आपको बता रहा हूं भारत को समृद्ध बनाने में योगदान जो था कुबेर का खजाना जो है कर्ण के द्वारा, समझिए कि उनके सहयोग और सद्भावना से मिला था और इन्होंने इसलिए कुबेर का खजाना भी यही था। मंदार से एरावत हाथी मिला था, उच्चई श्रवा घोड़ा मिला था, कौस्तुभ मणि मिला था। इसके अलावे जो है आपको कल्प वृक्ष मिला था और मैं आपको बता लक्ष्मी हिरण्य के रूप में मिली थी, पारिजात वृक्ष जो है वह मिला था। इसके अलावे जो है आपको कामधेनु गाय जो आप इच्छा करते वह आपको प्राप्त हो जाता। अप्सरा में रंभा, वारुणी, चंद्रमा, अमृत कलश, पांचजन्य शंख, भगवान धन्वंतरी एवं अन्य खनिज पदार्थ भी इससे प्राप्त हुए थे। मैं आपको यह बतला देना चाहता हूं कि यह जो आपको है सारी की सारी चीजें यह विश्व को इन्होंने दान दे दिया, लेकिन एक चीज जो है बलि ने आपको उच्चई श्रवा जो घोड़ा है वह अपने पास रख लिए, क्योंकि मन के जीते जीत, और यह जो घोड़ा था मन की जीत थी, इसलिए उन्होंने कहा कि यह जो उच्चई श्रवा घोड़ा मेरे पास ही रहेगा, जिसकी आगे हम और भी चर्चा करेंगे। यहाँ के राजा के बारे में बताए थे कि यहाँ के राजा धार्मिक पुरुष होते थे, सांस्कृतिक श्रेष्ठता थी। मैं बार बार ये कहना चाह रहा हूं कि दक्षिण पूर्व एशिया में जितने भी द्वीप और जितने भी देश में वह गए, वहां पर लाठी, बंदूक और तोप के कारण नहीं गए, बल्कि प्रेम और सहयोग, सद्भावना, सांस्कृतिक श्रेष्ठता और आर्थिक पुनरुत्थान के लिए एक दूसरे से जुड़े, इसलिए उपनिवेश कहा जाता है। और वह उपनिवेश से पहले एक शब्द जोड़ना पड़ेगा, सांस्कृतिक उपनिवेश, जहां पर आज भी सहयोग और सद्भावना से वहां के लोग आपको, भारत के लोगों को आज भी आपको सम्मान की दृष्टि से देखते हैं। मैं आपको बता रहा हूं, राजा कर्ण छठ पूजा को काफी प्रोत्साहित किए और यही जो है छठ पूजा का काफी विस्तार हुआ। और यहाँ जो छठ पूजा होती थी वह छह महीने तक मनाया जाता था। आज भी छठ पूजा तो भले ही हमारे यहाँ दो बार हो, होता है और वह जो है आ, लेकिन रविवार की जो पूजा होती है महिलाएं और पुरुष जो करते हैं वह छठ पूजा का ही निरंतरता है जो आज भी कायम है। तो यह जो है छठ पूजा छह महीने तक यह मनाया जाता था। यह जिसमें निरोग काया से संबंधित यह है, धन और संवर्धन के लिए यह मनाया जाता है, शक्ति और संवर्धन के लिए मनाया जाता है और विशेष कर करके और आरोग्य के देवता इनको कहा जाता है। तो यह जो है सूर्य की पूजा की जाती है, तो इसको ध्यान में रखेंगे। मैंने आपको कई बार बताया है कि चानन नदी की पेटी में एक नगर सभ्यता का अन्वेषण हुआ है, लेकिन इस पर अभी कार्य विशेष रूप से अभी नहीं हो रहे हैं। अगर इसका अन्वेषण किया जाए, इसकी खुदाई किया जाए, तो मैं जरूर कहूंगा कि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा से यह अगर विशाल नहीं हो तो यह कमतर होगा, क्योंकि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा तो कुछ क्षेत्रों में ही फैल गए। यह इसका जो फैलाव था वह दक्षिण पूर्व एशिया तक था, तो इस निश्चित ही इस पर कार्य किया जाना चाहिए। कल्प सूत्र में लछुआर जो है श्वेतांबर परंपरा में इसकी चर्चाएं हैं। वासुपूज्य जो थे बारहवें तीर्थंकर जो थे, उनकी पंच कल्याण भूमि जो जन्मस्थली जो सम्मेद शिखर पर है, ज्ञान स्थली, निर्वाण स्थली, सभी के सभी Champapuri में है। पंच कल्याण भूमि आ, कहा जाता है वासुपूज्य का। यह जो है बहुत महत्वपूर्ण है, इसको हम लोगों को ध्यान में रखना चाहिए। बारहवें तीर्थंकर है। अब मैं यह कहना चाह रहा हूं कि यहाँ पर ग्यारह शिष्यों में से जो आपको महावीर के ग्यारह शिष्यों में से सुधा रमण का चरण रज भी यहाँ पड़ चुका है। इस अंग प्रदेश में उनका भी सुधा रमण का भी पड़ चुका है। चंदना, जिसको हम लोग चंद्रवाला कहते हैं, चंदनवाला कहते हैं, भगवान महावीर की मौसेरी बहन लगती है। छठी शताब्दी पूर्व की घटना है। दधिवाहन जो राजा थे, अंग के महान राजा थे, दधिवाहन की शादी लिच्छवी राजकुमारी से, से हुई थी और वह लिच्छवी राजकुमारी जो थी पद्मावती थी, उन्हीं की पुत्री चंदना चंद्रवाला भगवान महावीर की प्रथम शिष्या बनी है, जो यहाँ पर यह जो है वासुपूज्य हैं और यह जो है चंदना और चंद्रवाला है, चंदनवाला है, भगवान महावीर की मौसेरी बहन है, प्रथम महिला शिष्या है, इसको ध्यान में रखेंगे।
विशाखा, विशाखा जो है जिसको मिगार माता कहा जाता है, अंग जनपद के व्यापारी नगर भदिया, मैं बार बार कह रहा हूं भदिया या भदरिया या भद्रिका या भक्षीय ग्राम की श्रेष्ठी धनंजय और माता सुमना की पुत्री हैं, जो श्रावस्ती में पूर्वाराम विहार पुबाराम पुबारामा मठ का निर्माण करवा करके बुद्ध को प्रदान की थी। तो यह जो है आपको विशाखा की भी चर्चाएं आपको, या विशाखा जो थी आपको अंग प्रदेश की थी, जो यहाँ पर चित्र में आप देख रहे हैं। इस चित्रों से आपको स्पष्ट हो गया होगा कि या चंदना हो या चाहे विशाखा, तो विशाखा बुद्ध के शिष्य शिष्या हुई और चंदना जो है महावीर की। उस समय भी यहाँ की आपको की यहाँ की महिलाएं काफी संवेदनशील थी और काफी प्रखरता थी और काफी दिव्यता से परिपूर्ण थी। तभी 12 वर्ष की उम्र में ही विशाखा जो है सो बौद्ध धर्म को या के प्रति इनका आकर्षण काफी बढ़ा और वह उसके बाद बौद्ध शिष्या के रूप में यह आपको जाने जाने लगी। मैं आपको आगे बतलाने जा रहा हूं कि दधिवाहन की बेटी प्रियदर्शिका, प्रियदर्शिका की चर्चा आप बराबर सुनते होंगे, बहुत फेमस हैं। और आपको बता देते हैं प्रियदर्शिका जिनको बिंद केतु बिंद केतु की बेटी अरण्यिका भी कही जाती है, कौशाम्बी नरेश शतानिक के पुत्र जो वत्सराज उदयन या उदायीन है के साथ शादी होती है। शतानिक ने दधिवाहन पर आक्रमण कर दिया था, जिससे दधिवाहन ने राजनैतिक संबंध के तहत शादी हुई थी। या उदायीन है। वासव दत्ता की भी आप चर्चा सुने होंगे। स्वप्न वासव दत्ता जो है की जो कहानी है इनसे ही जुड़ी हुई है। मैं आपको बता रहा हूं Munger में ही नहीं बल्कि नाथ नगर में भी कर्ण चौड़ा है, जहां पर सवा मन स्वर्ण दान करते थे। कौन करते थे? वह जो करते थे कर्ण करते थे, क्योंकि कुबेर देवता के सहयोग से इस प्रदेश को धन्य धन से संपन्न कराए थे। और मैं आपको बता दे रहा हूं कि यहाँ आ, कहा जाता है कि कहा नहीं जाता है, जनश्रुति नहीं, आ, कई पुस्तकों में इसकी चर्चाएं हैं कि रात भर सैकड़ों स्वर्ण मुद्राएं से लदी बैलगाड़ी ऐसे ही खुले हुए रूप में रहते थे और तब उसका जाकर के उसका काउंटिंग होता था। तो लोग लेते नहीं थे, चोरी होती नहीं थी और पूरे विश्व से इतने धन आते थे कि जो आपको गिनने के लिए इनको कई दिन लगता था और उसको फिर से रखा जाता था। तो आर्थिक रूप से काफी यह संपन्न क्षेत्र था। अंग महाजन की आर्थिक विशेष विशेषता जो थी, यह केवल आपका व्यापार ही नहीं था बल्कि कृषि भी था। और उसमें हम आपको बतला रहे हैं, पाणिनि ने चार पांच तरह के धान की चर्चा किया है, दस अन्न मोटे अनाज की चर्चा किया है जिसमें कुर्थी है, कलाई है, दलहन, तिलहन, सूथनी की भी चर्चा है जो छठ पूजा में उपयोग होता है और यहाँ पर काफी मात्रा में उत्पन्न किया जाता था, उत्पादन किया जाता था। हल्दी है, मकई है, जूट का क्षेत्र तो आज भी हुआ है। कतरनी चूड़ा है जो आपको धान से निकलता है और वह कतरनी चूड़ा विशेष रूप से भागलपुरी कतरनी चूड़ा की आज भी खुशबू लोग लेने के लिए, खाने के लिए उत्सुक रहते हैं। फल उत्पादन में केला उत्पादन, आम, सनौला का जो क्षेत्र मौर्य काल में जो पाया गया, जर्दा जिसको पीला आम कहा जाता था, फाहियान और हर्ष के काल में भी बाणभट्ट ने भी चर्चा किया है। गन्ना के उत्पादन के लिए यह जो है गौर, गौर जो है बंगाल में जहाँ के राजा शशांक थे और वह जो है यहाँ पर गुड़ की काफी उत्पादन होता था जिसको खारसारी का व्यवसाय कहा जाता था। पीरपैती का गुड़ बहुत फेमस था। मैं आपको बता रहा हूँ गन्ना उत्पादन में काफी रूप से तकनीकी रूप से ज्ञान ज्ञानवान लोग ही कर सकते थे, इसीलिए यहाँ की भूमि को ब्राह्मण लोगों को दे दिया गया क्योंकि वह ज्ञानी होते थे, परम ज्ञानी होते थे और उनको तकनीक के सहारे करते थे। तो इसीलिए यहाँ की भूमि जो थी ब्रह्मदेव ब्रह्मदेव कहा जाता था। और यह जो ब्रह्मदेव है ब्राह्मण को विकसित करने की जिम्मेदारी दी गई थी कि ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन, उस आज का यह शब्द है स्पेशल इकोनॉमिक जोन, लेकिन ब्रह्मदेव जो था वह ब्राह्मण लोगों को दिया गया था कि आप इस तरह से कृषि करें कि आम जन भी उसका नकल करे और गन्ना की खेती हो। सिंचाई चानन नदी के तीन भाग में से एक चंपा नदी, कोसी, महानदी, गगड़ा पुष्करणी तालाब या बड़ुआ नदी, ये सब नदी के द्वारा काफी गंगा नदी जिसके द्वारा यह सिंचाई की व्यवस्था होती थी।
और यहाँ पर व्यापार से तो आते ही थे स्वर्ण मुद्राएं, स्वर्ण भंडार भरे हुए रहते थे। आ, आपको बताया खजाना हर हमेशा स्वर्ण मुद्राएं से भरे रहते थे। साथ साथ सोने का पहाड़ था जो जमुई करमटिया सोने का खान, जो आज भी आ, भारत का आपको कोलार तो अब खत्म के कगार पर है और यह नवीन सर्वेक्षण हुआ है। इसका मतलब है यह जमुई का जो क्षेत्र है, जमुई करमटिया का सोने का खान, उस समय से यह प्रचलित था। मैं व्यापार की जो बात कह रहा हूं, यह व्यापार जो था यह बहुत ही फला फूला था। और यह व्यापार जो था, जो निर्यातित वस्तु में रेशम, आप देखते हैं कि कुषाण काल में रेशम के द्वारा जो है आपको कनिष्क जो है तीनों मार्ग से जो या उनके पिताजी उस पर कंट्रोल किए थे, तो वह जो स्वर्ण आपको सिक्का चलाए थे और काफी धन उपार्जन किए थे। और मैं आपको बता रहा हूँ कुषाण काल तो बहुत बाद का काल है। यह अंग महाजनपद जो है उस समय रेशम यहाँ से वस्त्र विदेशों में की जाती थी। उस समय चीन की कोई चर्चा ही नहीं है और वह रेशम जो है विदेशों में दक्षिण पूर्व एशिया में यह भेजा जाता था। लकड़ी, लकड़ी यहाँ पर बहुत फेमस लकड़ी थी, मगध के साथ साथ यहाँ पर था। और मगध भी शुरुआती दौर में, शुरुआती क्या बिंबिसार से पहले का जो शासन है सभी मगध भी इसके अंदर में थे। और तो लकड़ी, कीमती पत्थर, मसाला, हाथी और हाथी के दांत की वस्तुएं निर्यातित की जाती थी और निर्यातित जो चीजें हैं वह भेजे जाते थे। मैं कई बार आपको चर्चा किया हूं कि रोम में, मिस्र में, बर्मा जो म्यांमार अभी कहलाता है, परला हिंद सुवर्ण भूमि जो हिंदी हिंद पूर्व द्वीप है यानी मलय, इंडोनेशिया का आज इंडोनेशिया कहलाता है, पहले Java, Sumatra, Borneo, Madura, Celebes, Bali, Lombok, Timor, Malaya प्रायद्वीप, Moluccas, New Guinea. New Guinea का मतलब है कि ऑस्ट्रेलिया के पास न्यू पापुआ गिनी और न्यू गिनी जो है वह जस्ट पास में ही है। ऑस्ट्रेलिया तक आप कह सकते हैं थाईलैंड जिसको श्याम उस समय कहा जाता था, वियतनाम, कंबोडिया, चीन, तिब्बत, नेपाल, कश्मीर और दक्षिण भारत तक यह निर्यातित वस्तुएं की जाती थी।
व्यापारिक शहर की जब चर्चा करते हैं तो उस समय चंपा व्यापारिक शहर थे और उसको निगमा कहा जाता था। निगमा का मतलब है ट्रेडिंग सेंटर। जहां से यहां से ट्रेडिंग सेंटर जो है वह जमुनिया होते हुए गंगा के माध्यम से ताम्रलिप्ति जो बंगाल का बंदरगाह है से सुवर्ण भूमि तक व्यापार होता था। आर पंत की जो संपादित पुस्तक है evolution of Indian culture as depicted in the Jataka के अनुसार यह बात है कि ताम ताम्रलिप्ति होते हुए यह पहुंच जाती थी, सुवर्ण भूमि तक जाती थी। अंग महा मैं आपको बता रहा हूं, बुद्ध के मृत्यु के समय तक महापरिनिर्वाण सूत्र में यह चर्चा है कि छह प्रमुख नगर में चंपा जो है सबसे प्रमुख था, जो उसके बाद श्रावस्ती, साकेत, कौशाम्बी, बनारस, गिरिब्रज जिसको राजगृह कहा जाता था हुआ था, लेकिन चंपा उसमें सर्वप्रमुख था। अंग महाजनपद की राजनीतिक विशेष विशेष विशिष्टता पर भी मैं चर्चा करना चाहता हूं। मैं कई बार आपको चर्चा किया हूं। फिर मैं विदुर पंडित जातक, जो आपको जातक कई हैं लेकिन अभी वर्तमान में 522 जातक ही बचे हुए हैं और 522 जातक में विदुर पंडित जातक, यह बहुत महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान रखिएगा। दधिवाहन के समय मगध की राजधानी राजगृह अंग के अधीन था। बृहद्रथ मगध को जीता था लेकिन बाद में बिंबिसार से आहत हुआ था। लेकिन यह जो था आपको शुरुआती दौर में मैंने कई बार कहा हूं कि यह जो था अंग के अधीन थे। ब्रह्मदत्त जो दीप वंश में इनके में वर्णित है, भट्टी भट्टी भी कहा जाता है, भटिया भी कहा जाता है, को हराकर मगध को जीता था, लेकिन बाद में उसका बदला जो है बिंबिसार ने ले लिया। तो मैं आपको यह कहना चाह रहा हूं कि मगध भी अंग के अधीन थे। मैं तो आप वंशावली पर चर्चा कर रहा हूं। वंशावली में 25 राजा की चर्चा आती है, 25 राजा की चर्चा आती है कुल, जिसमें से आपको सर्वप्रथम उल्लेख है आनव वंश के शासक महामना के पुत्र राजा जो है महामना के पुत्र राजा तितुक्षी तितुक्षी का चर्चा है, लेकिन महामना प्रथम है, दूसरा तितुक्षी है। लेकिन तितुक्षी महान राजा थे इसलिए तितुक्षी से भी शुरू की जाती है। ऐसे भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं।
मत्स्य पुराण और महाभारत के अनुसार यह जो है आणव वंश के जो बलि थे, जिसको बाली भी कहा जाता है, राजा सगर के समकालीन थे। और समुद्र मंथन में मैंने कई बार बताया है कि उच्चाईश्रवा घोड़ा को यह रखे थे, लेकिन इनको संतान नहीं था। तो उन्होंने दृढ़तमस से, ऋषि दृढ़तमस से आग्रह किया कि आप आशीर्वाद दीजिए दीजिए। तो ऋषि के ऋषि ने बलि की पत्नी सुदेशना से नियोग प्रथा के माध्यम से पांच पुत्रों को जन्म दिया था। उसमें से राजकुमारों में से एक थे अंग, और वही अंग जो हैं सो अंग के संस्थापक है। अश्वमेघ यज्ञ किए थे, जिनके पुत्र दधिवाहन थे, जो आदि अयोध्या के राजा दशरथ के पिता थे, उनसे काफी घनिष्ठता थी। उसके बाद दिविरथ आते हैं, आप देख रहे हैं दिविरथ है। उसके बाद धर्मरथ है। धर्मरथ राजा दिलीप के समकालीन है और चित्ररथ है दिलीप के बाद रघु के समकालीन चित्ररथ है। सत्यरथ जो है उनके पौत्र जो थे रोमपाद, जिसकी हमने आपको कई बार चर्चा किया। रोमपाद जो हैं आपको यह बहुत महत्वपूर्ण राजा हैं, जिसको बहुत सारे लोग, बहुत सारे इतिहासकार लोमपाद भी कहते हैं, लेकिन यह सोमपाद भी है, रोमपाद भी है, रोमपद भी है और इनको दशरथ भी कहा जाता है। तो दशरथ से कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। वैसे यह दशरथ के साढ़ू भी थे, छोटे साढ़ू थे। आ, कौशल में आ, इनका ससुराल था, जो मैंने आपको बताया। कौशल्या की छोटी बहन वर्षणी से इनका विवाह हुआ था। या विलक्षण पुरुष थे और या शांता के दत्तक पिता भी थे, यानी पालन करता थे। शांता जो थी, आप जान ही रहे, भगवान श्री राम के बड़ी बड़ी बहन का नाम शांता थी। और क्योंकि राजा या जो दशरथ थे और कौशल्या की शादी समगोत्री हो जाने से उनकी पुत्री जो है विकलांग पैदा हुई और और वह जो है जब तक वह बड़ी हो रही थी उस समय तक दशरथ की स्थिति अच्छी नहीं थी, तो उन्होंने अपने साढ़ू से रोमपाद से कहा कि आप इसको पालन कीजिए। जब वहां से यह आ गई, अंग प्रदेश में आ गई, तब वहां पर काफी आ, आपको बढ़ोतरी होने लगा। और बाद में जाकर के राजा श्रृंगी ऋषि जो थे वह अंग प्रदेश के थे और श्रृंगी ऋषि का आश्रम भी आज भी है। आपको हवेली खड़गपुर के पास जो पहाड़ी है वहीं पर है, और वह श्रृंगी ऋषि से शादी करवाए। और श्रृंगी ऋषि ने क्या किया कि वह अपने ससुर दशरथ और रोमपाद दोनों के लिए आपको पुत्र कामेष्टि यज्ञ किए और उस कामेष्टि यज्ञ करने से दशरथ को भी चार पुत्र हुए। आप जान ही रहे हैं, राम, भरत, लक्ष्मण, शत्रुघ्न, और इनके भी पुत्र जन्म हुए क्योंकि ये भी पुत्र विहीन थे। तो उसके बाद जो है चतुरंग होते हैं, चतुरंग के बाद पृथुलाक्ष होते हैं, चंप हैं, चंप ही चंपा नगरी बसाई थी। हरियंग है, भद्रथ है, सत्यरथ है, बृहन मनस है, जयद्रथ है। जयद्रथ की विवाह जो है क्षत्रिय और और कन्या जो थी ब्राह्मणी से हुआ था, और जिसके बाद से यह जो है आपको इनके जो पुत्र हुए वह बृहद्रथ हुए, मगध को जीता था, लेकिन बाद में बिंबिसार से आहत हुए थे। उसके बाद विश्वजीत हुए थे, जिनका नाम विजय भी रखा गया था। या प्रतिलोम विवाह से उत्पन्न बच्चा यानी सूत वंश होता है, क्योंकि कन्या जो है ब्राह्मणी है और आपको क्षत्रिय ये थे, तो जयद्रथ से के बाद से या जो पुत्र विजय जो जन्म लेते हैं वह सूत वंश कहा जाता है। इसीलिए अधिरथ को आप सुने होंगे कि अधिरथ को महाभारत में सूत कहा गया है और अधिरथ जो है से सूत कहे जाने लगे। अंगराज कर्ण हुए, अधिरथ के पुत्र अंगराज कर्ण हुए। या जो वैसे तो वह कुंती पुत्र थे, लेकिन वह पालन करता थे, तो या जो है अंगराज कर्ण महाभारत के काल में जहाँ कर्णगढ़ में इनका किला और आपको जन्म हुआ था Bhagalpur में। उसके बाद वृक्षसेन हुए, पृथुसेन हुए और ब्रह्मदत्त हुए। अंतिम शासक आप ब्रह्मदेव ब्रह्मदत्त ही दीप वंश में पिता जो इनके थे उसको भटिया भाटिया को हराए थे और मगध को जीते थे। बाद में बिंबिसार जो चंपा नाला का युद्ध में हार गए और श्रेणिका जो बिंबिसार की बेटी थी अपने दादा के अपमान का बदला दिलवा करके ब्रह्मदत्त की मृत्यु करवाई थी।
मैं एक बात और कहना चाह रहा हूं कि बिंबिसार अपने पुत्र अजातशत्रु, जिनका नाम कुणिक था, कुणिया और अशोकानंद भी कहा जाता है, जब यह जीत लिए तो चंपा के उपराजा नियुक्त किए थे। और आपको और उसके बाद जब अजातशत्रु राजा बने तो उदयन उदायीन उद, उदय उदाई भद्र आपको उदय भद्र जो है वह उपराजा आपको इस क्षेत्र के हुए थे। इतरे ब्राह्मण में कहा गया है कि राजा अंग विरोचन हाथियों को काबू करने वाला था, वह संस्थापक थे। ये इतरे ब्राह्मण के अनुसार जो आप यहाँ देख रहे हैं, आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है इतरे ब्राह्मण के अनुसार ये। और ये इंद्र महाभिषेक यज्ञ किए थे। अंग राजा काफी शक्तिशाली थे। इस ग्रंथ में आ, कहा गया है कि ये विश्व विजेता थे। शशांक, मैं थोड़ा सा चर्चा करना चाह रहा हूँ, हर्षवर्धन कालीन है और यह जो है आपको आ, आ, मैं इसलिए चर्चा कर रहा हूँ, शशांक जो है हर्षवर्धन कालीन है, जस्ट हर्षवर्धन के थोड़ा सा पूर्व कह सकते हैं, लेकिन हर्षवर्धन से भी इनकी मुठभेड़ हुई थी, ठीक है। तो यह जो है मैं यह कहना चाह रहा हूँ कि यह आपको हर्षवर्धन कालीन भी कह सकते हैं, इनकी राजधानी गौर थी, लेकिन यह जो है दूसरी राजधानी आपको अंग क्षेत्रों में ही रखे थे। प्रथम राजधानी इनकी वही थी, गौर थी, जो बंगाल में है। बृहद <clears throat> मैं एक बात और कहना चाह रहा हूं कि जरासंध जो थे, आपको जरासंध बृहदत्त के पुत्र थे और कर्ण सभी को वह जीत लिए थे। मगध साम्राज्य उनके अधीन था, वह सभी को जीत लिए थे, लेकिन केवल और केवल महाभारत काल में आपको बता दे रहे हैं अंगराज कर्ण से वह भय खाते थे। कारण क्या था? क्योंकि अंगराज कर्ण यह जानते थे कि यह जो जरासंध है वह उसके जो शरीर है वह आपको दो भागों से सटा हुआ है और बीच में उसका उसका कमजोर भाग है। तो वह जब आमने सामने हुआ तो एक शब्द कहे अंगराज कर्ण की मैं तुम्हारी कमजोरी को जानता हूं और तुम जितना भी ताकत दिखलाना हो दिखला दो, लेकिन तुम्हारे जो यह संधि स्थल है उस संधि स्थल में तीर से मारूंगा, दो टुकड़ा कर दूंगा। उसके डर से उस उद्भेदन के डर से वह कभी भी कर्ण से नहीं टकराए, क्योंकि उनका जन्म भी एक ऋषि के आशीर्वाद से हुआ था और ऋषि जो है एक फल उनके पिता को दिए थे और पिता घर पर जा करके, क्योंकि उनकी दो पत्नियां थी और वह दोनों पत्नियां को बीच से काट करके दे दिए। दोनों गर्भवती हुई, बच्चे हुए, तो दोनों दो भाग में बटे हुए, दो पुत्र हुआ, तो कहे कि या तो बच्चा बेकार है, तो उसको वह जंगल में फेंक दिए। तो जंगल में एक जरा नाम की जो औरत थी वह जो है उसको देखी कि अब फेंक दिया गया, वह सटाई दोनों को, तो बच्चा जन्म लिया, वह बच्चा सकुशल हो गया। तब जा करके वह राजा को दिए और वह बहुत शक्तिशाली था, केवल यह कमजोर पक्ष जो था वह जानते थे, इसीलिए अंग छोड़ करके सभी को वह जीत लेते। यहाँ तक कि भगवान कृष्ण को भी वह रणछोड़ नाम <laughs> दिलवाए, क्योंकि वह वह अपने मेन जगह से वह छोड़ करके वह दूसरे जगह चले गए। मैं यह कहना चाह रहा हूं, इतनी सारी बात जो है मैं कई पुस्तकों के अध्ययन के फलस्वरूप यह लिया हूँ। गूगल तो है, प्राचीन भारत का राजनीतिक एवं सांस्कृतिक इतिहास, प्रोफेसर राधाकृष्ण चौधरी, कुंदन अमिताभ द्वारा लिखित अंग और अंगिका के अंतर्राष्ट्रीय आयाम, वेद व्यास द्वारा संकलित अथर्ववेद है, a history of India Elliot and Dawson का है, बौधायन धर्मसूत्र है, चंद्रवरदाई द्वारा लिखित पृथ्वीराज रासो एवं L N L Day notes on ancient Anga of district of Bhagalpur, Rahul Sankrityayan एवं हवलदार त्रिपाठी की बिहार सरकार की पुस्तक, हवलदार बहादुर सहृदय की पुस्तक बौद्ध धर्म और बिहार, शशांक उपन्यास जो है राखाल दास राखाल दास बनर्जी, अनुवादक रामचंद्र गुहा जो थे वह जो हैं उनके द्वारा यह लिखी गई है, या रामचंद्र गुहा अनुवादक के रूप में लिखे हैं, लेकिन राखाल दास बनर्जी जो हैं शशांक, जो राखाल दास बनर्जी आप जान ही रहे हैं, हड़प्पा के हड़प्पा मोहनजोदड़ो के अन्वेषण में प्रमुखता से भाग लिए, तो शशांक उपन्यास लिखे, बिहार एक राजनैतिक दिग्दर्शन, चंद जयचंद्र विद्यालंकार, हेमचंद्र राय चौधरी की पुस्तक, अन्य कई पुस्तकों का मैंने पूरा आद्योपांत पढ़ करके यह सारी चीज दिया हूँ। मैं यह कहना चाह रहा हूँ कि यह मेरा उस क्षेत्र से बहुत ही बचपन से लगाव है, क्योंकि मेरे पिताजी भी लखीसराय जो अंग प्रदेश के क्षेत्र है वहाँ के भी कॉलेज में पढ़ाए, प्रोफेसर रहे, और मेरे बड़े चाचा Bhagalpur में रहे और वहाँ पर टीएनबी कॉलेज के अंग्रेजी के प्राध्यापक रहे डॉक्टर करुणाकर झा। मेरे पिताजी का नाम प्रोफेसर मदनाकर झा था। और उस क्षेत्र में मेरी पूरी, चाहे शेखपुरा हो, प्रतोष जी वहाँ से कंप्यूटर सेंटर चलाते थे, और चाहे शंकर जी हैं लखीसराय में, सारे या Munger में आज भी चल रहे हैं उत्तम जी और के द्वारा, मुक्तेश्वर जी के द्वारा आज भी कंप्यूटर केंद्र चल रहे हैं। तो सारे वह अंग प्रदेशों का एक एक क्षेत्र, लोहची जो है वहाँ पर राजेश जी हैं, तो सारे जगह मैंने घुमा है एक एक जगह, इसलिए बहुत सारी चीज़ों को मैंने देखा है, समझा है और तब यह लिखा है। चलिए आप लोगों को, आप लोगों का आशीर्वाद सहयोग रहेगा तो यह आप लोग पढ़ेंगे। जय हिंद, जय अंग।